गाइस, वेलकुम बैक में मैंच चानल दोस्तों आज की इस वीडियो मैं आप सबको लेके चलने वाली हूँ महराश्चर राजय की एक बहुत ही खुबसूरत से हिल स्टेशन पे जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रही हूँ पंच गनी की और आज की ये वीडियो एक requested वीडियो होने वाली है क्योंकि आप में से बहुत से लोगों ने मेरी महाबलेश्वर वारली वीडियो को देखने के बाद मुझसे यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे आके ये request की थी कि मैं पंच गनी के उपर भी एक वीडियो लेके आऊं तो हाजर हूं मैं आज आप सब की ये requested वीडियो लेके तो गाइस अगर आप महाबलेश्वर जाने की planning कर रहे हैं तो आपको अपनी ट्रिप में पंच गनी को भी जरूर include करना चाहिए इसके अलावा भी अगर आप अपनी रोज की शहर की भाग दोड और शोर गोर भरी लाइफ से बोर हो चुके हैं तो भी आपको पंच कनी जरूर विजिट करना चाहिए क्योंकि दोस्तों यहां की हरी भरी घाटिया, जादू इजहरने और तेज हवाए आपके ठके हुए मन को उमक से भरने का काम करेंगी तो दोस्तों अगर आप भी पंच कनी जाकर एक ब्रेक लेना चाहते हैं तो यह वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए है क्योंकि आज की इस वीडियो मैं आप सबको सारी इंपोर्मिशन दे दूँगी पंच कनी विजिट करने से रिलेटिड जैसे कि आपको वहां कैसे पहु कितना आ जाएगा तो दोस्तों यह सारी जानकारी लेने के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में और अगर आप हमारे इस चैनल पर नहां है तो चैनल को जल्दी से सब्क्राइब कर लीजे साथी बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे क्योंकि मैं आप सब के लिए देश विदेश की यात्र समद्धी ऐसी इनपोर्मेटिव वीडियो लेके आती रहती हूं तो चलिए दोस्तों बिना देर के वे जल्दी से स्चार्ट करते हैं वीडियो को और सबसे प लगबग 110 किलोमीटर की दूरी पर है और इस हवाई अड़े तक के लिए आपको देश के बड़े-बड़े प्रमुक शहरों से फ्लाइट्स आराम से मिल जाएंगी और एयरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको टैक्सी या क्याब बुक करके पंचगनी तक पहुशना होगा अगर आप ट्रेंस जाने की सोच रहें तो पंचगनी का निकटम रेलवे स्टेशन पुने रेलवे स्टेशन है और ये रेलवे स्टेशन पंचगनी से लगबग 103 किलोमीटर की दूरी परस देता है और पुने तक के लिए आपको देश के बड़े-बड़े शहरों से ट्रें आसानी से मिल जाएंगी और रेलवे स्टेशन पर उतरने के बाद आपको टैक्सी या फिर बस लेके पंचगनी तक पहुचना है अगर आप बस से जाने की सोच रहे हैं तो पंचगनी जाने के लिए महाराश्रा राज्य सडग परिवहन निकम और कुछ प्राइवेट ट्रे में ही काफी सारे कार और बाइक रेंटल्स अवेलेबल हैं चलिए दोस्तों अब पंचगनी पहुचने के बाद सबसे पहले आपको अपने रहने के लिए एक होटेल देखना है तो दोस्तों आपको यहाँ पे बजट होटेल के साथ-साथ अच्छे लक्शरी होटेल भी बीच मिल जाएंगे वहीं अगर आप लक्शरी होटल प्रिफर करते हैं तो उसकी कोस्त आपको 2000-6000 के बीच बढ़ जाएगी और अगर आप फ्यूट अगर हम यहां खाने की तो आपको यहां पे खाने भीने के काफी सारे आप्शन्स अवेलेबल हैं आपको यहां के रिस् और South Indian dishes के साथ-साथ महाराश्रिन थाली भी मिल जाएगी इसके लावा आपको यहाँ पे गुजराती, पंजाबी, चाइनीज और Continental dishes भी इसली मिल जाएगी उनका भी स्वाद आपको जरूर चकना चाहिए लेकिन दोस्तों मेरा suggestion आपको ये रहेगा कि अगर आप अंच गनी घूमने जा रहे हैं तो आपको यहाँ पे महाराश्रिन कुजीन का स्वाद जरूर चकना चाहिए और अगर हम खाने पीने के कौस्ट की बात करें तो आपको यहाँ पे 500-200 के बीच वेच थाली आराम से मिल जाएगी और अब चल्दी से आप सबको बता देती हूं कि आपको करी 95 एकड के शेत्र में पहला हुआ है और आपको यहाँ से पूरे पंचकनी का खुबसूरत व्यू तो देखने को मिलेगा ही साथ ही साथ अगर आप सन्राइज और संसेट देखने के भी शौकीन है तो उसका भी बहतरीन व्यू आपको यहाँ से मिल जाएगा और यह जगर नेचर लवर्स के साथ सथ एडवेंचर लवर्स के लिए भी एकडम परफेक्ट है क्योंकि आप यहाँ पे हॉर्स राइडिंग, ट्रैकिंग, रॉक क्लाइमिंग जैसी अक्टिविटीज भी इंज्यॉय कर सकते हैं और इसके बाद आप विजिट कर सकते हैं देवराई आर प्रिपकारों और कलाकौरों के द्वारा बनाये गए बहतरीन आर्टवर्क और मेटल के शोपीसस देखने को मिल जाएंगे और इन सभी आर्टवर्क की सबसे खास बात यह है कि यह ट्राइबल आर्ट को अर्बन लिविंग से जोड़ने का काम करती हैं और इन में आपको ल पार्सी पॉइंट जो कि देवराई आर्ट विलेच से एक किलोमेटर के डिस्टेंस पे है और यह जगा नेजर लवर्स के लिए तो है ही साती साथ अगर आप अपनी रोज की भागदार भरी जिंदकी से एक ब्रेक लेके कुछ पल शांती और सुकून के बिताना चाहते हैं किसी नैचुरल इन्वार्मेंट में तो यह जगह आपके लिए बिलफुल परफेक्ट है क्योंकि यहां पर आपको क्रिश्ना घाटी और धूम डाम के शांदार नजारे तो देखने को मिलें गई साती साथ यह जगह हरे बरे पेड़ों से गिरी हुई है तो आपको यहां आ दोस्तों आप यहां पर कैमल राइट का मज़ा भी ले सकते हैं और टेलेस्कोप से इस पूरी घाटी का खुबसूरत व्यू भी देख सकते हैं और इसके बाद गाइस आप विजिट कर सकते हैं बीलर पॉल्स जो कि पार्सी पॉइंट से एक किलोमेटर के डिस्टन्स पर है तो बीलर पॉल्स को विजिट करना बिलकुल मत बूलिएगा क्योंकि इस जहने के बहते हुए पानी का शोर आपके मन को डेफिनेटली शांती और सुकून से भर देगा और इसके बाद दोस्तों आप विजिट कर सकते हैं केट्स पॉइंट जो कि बीलर पॉल्स से लगबग 13 किलोमीटर के डिसंस पर है और ये जगह बेसिकली कृष्णा घावटी के ऊपर की विशाल चटान है जहां से आपको धाम डैम और बकलवाडी की घाटी के पानी का शांदार नजारा देखने को मिलेगा इसके लावा इस जगह को इको पॉइंट के नाम से भी जाना जाता ह क्योंकि यहां से आप अपनी आवाज का इको अराम से सुन सकते हैं और इसके बात करें अगर हम यहां के टाइमिंग और एंट्रीफीज के बारे में तो सुबह 6 बजे से शाम के 6 बजे तक ये विउपॉइंट टूरिस्ट के लिए खुला रहता है और यहां पे आपको 10 पॉइंट जो कि पंचगनी से लगबग 2 किलोमीटर के डिस्टंस पे एक पहाड़ी पे छोटा सा व्यूपॉइंट है जो कि परेटकों के बीच काफी जादा लोगवी है अपने खुबसूरत नजारों के लिए आपको यहां से धाम डैम कृष्णा वैली और कमल गड़ के क पहले के खुबसूरत नजारे तो देखने को मिलेंगे ही साथी साथ अगर आप सन्राइज या संसेट भी देखना चाहते हैं तो उसका भी खुबसूरत नजारा आप यहां से देख सकते हैं और इसके बाद आप विजिट कर सकते हैं राजपूरी केव्स दोस्तों करता है कि यह पानी हर तरह के रोग को ठीक कर देता है और इस गुफा का सबसे बड़ा आकर्शन है भगवानकार्टिके का मंदिर आपको यहां पर भगवानकार्टिके का एक बहुत ही पुराना चितरों देखने को मिल जाएगा और इसके बाद आप जा सकते हैं वाई जो क के सबसे प्रमो काकर्शन में आता है पांडवगड का किला जो कि यहां से लगबक 9 किलो मीटर की दूरी पर है तो आप उसे भी विजट कर सकते हैं लेकिन दोसों पांडवगड के किले तक पहुचने के लिए आपको लगबक 1.5-2 घंटे की ट्राकिंग करनी होगी और यह आपकी आसान नहीं होने वाली है और किले में उपर आपको एक देवी मंदिर देखने को मिल जाएगा आप उसमें पीजाकर दर्शन कर सकते हैं इसके अलावा वहां पे आपको कुछ तालाब भी देखने को मिल जाएंगे आप अगर घूमने फिदिने के बाद आप कुछ शॉपिंग करना चाहते हैं तो पंच गर नी प्रमस हे अपनी स्ट्रॉबरीज के लिए तो आप यहां से अपने लिये स्ट्रॉबरीज भी खरीज सकते हैं इसके अलावा आपको यहां पे जैम्स और जलीज भी मिल और दोस्तों अब आजाता है सबसे बड़ा सवाल कि पंच गनी विजट करने के लिए आपको कितने दिन का ट्रिप प्लान करना चाहिए और कौन से सबसे बेस्ट टाइम रहेगा पंच गनी विजट करने के लिए तो दोस्तों दो से तीन दिन आपके पंच गनी की ट्रिप के लिए सफीशेंट रहेंगे और अगर आप पंचगनी और महा बलेश्वर की एक कमबाइंड ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें कुछ दिन और आड़ कर लेने होंगे और महा बलेश्वर के ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है वीडियो का ल आरिश भी हिस्समें कम होती है तो आप आराम से खुलके इंज्वाई कर सकते हैं अगर हम बजट की तो पंचगनी घूमने में आपको ऑन आन आवरेज 2,000 रुपए प्रतिव यक्ति तक का एक दिन का खर्चा आ जाएगा और इस बजट में मैंने आपकी फ्लाइट ट्रेन आप बसके टिकेट का किराया और आपकी शॉपिंग का खर्चा इंक्लूड नहीं किया है वो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें एड़ कर सकते हैं मैंने इस बजट में सिर्फ आपके होटेल, खाने, पीने और लोकल ट्रांसपोर्ट का खर्चा इंक्लूड किया है तो दोस सकते हैं मैं वहाँ जरूर रिप्लाई करूंगे आपको और मेरे फेस्बुक पेज और इंस्ट्राग्राम पेज दोनों का ही लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा और मैं मिलूंगे जल्दी आप सबसे अगली वीडियो में एक और पेर इन्स मेरे धकी विंदा रड मैं अध गाया खे ल दुवर गली इंस्टुक नम्हाँ पूर जाज ऑग दोनो दोन दोना खेग builder को मैं बॉली आपको एझाना experts मैं पूली में एक जली आपको अगरौन आपको इंस्में दुआंटें दोनों लोक और मैं बॉलीं संखने